कि आज मैं बना रही हूं छीकन बिडियानी जू माम की रिसी पी थी और मेरी भेहन ने बनाया तो बढ़ है मकुथ इंपर्टइन चीस होता ह new लिए पार क्या के इंग्रेटियंट्स्स स्टनें मैंने इंग्डिटिंस के लिस्ट दे दिया है और आपको एक बड़ा सा बगना लेकर उसमें तील डाल दीजिए और गनम होने के बाद उसे अलग से डिफिन में निकाल के रख दीजिए अब तेल में आपको दालनी है अच्छे से स्लाइस किये हुई है आनियंस अच्छे से स् अच्छे से प्राइब करते रहे हैं तो इसका ब्राउन होने तक कर वेट कीजिए हो रहे हैं तो पहली बार हमने ट्राइब किया है हमारी माम की रेसीपी लेकर आपके साथ शेयर कर दिया ब्राउन होने लगा है ब्राउन होने के बाद आपको इसमें से क्या करना होगा वन बाई थर्ड आनियन से प्रेट कर लीजिए बच्छे वी अप्याज में आप तै बनाएंगे ब्राउन हो आपको डालने होगी लांग डालने होगे पहले तो लांग डाल लेते हैं दाल दिया निक्स्ट आपको डालना होगा निक्स्ट इंग्रीडियंट विर्यानी लिड्स and then कची मिर्च दालने होंगे ग्रीन चिली 526 या 7 दाल दीजिए निक्स्ट दालना है नहीं पहले मिर्ची को थोड़ा पकने दीजिए थोड़ा इसका कची भो जाने तक इसके पका दीजिए इसके बाद आपको दालना होगा अद्रक और खोतिमेर का पेस्ट अद्रक और खोतिमेर का पेस्ट फ्रेश होना चाहिए तब यापको अच्छा प्लेवर आएगा तो नेक्स्ट दालेंगे थोड़ा इससे मिक्स कर देंगे इसका भी जो जोट मिल है आपको सब कुछ इसमें पक जाना चाहिए तो थोड़ा सा वेट करेंगे इसका पकने दखा थोड़ा इसा मिक्स करते रहे हैं उसके बाद आपको क्या करना होगा पुदीना पुदीना लीश दालने होगे या डाल दिया और मिक्स कर दिया तो इसके बाद आपको वो चिकन डाला होगा जिसे आपको पहले से मिला के रखना होगा ताई के लिए तो ताई के लिए आपको उत्में क्या क्या डाल कर मिलाना होगा हमने यहां त्री केज का चिकन लिया है तो इसमें साल टर्मरिक पौडर एंड ग्रिंजर गार्लिक पेस्ट चिली पॉडर गर्म मसाला लेमन थोड़ा से एक निम्बू पानी चलता है वो ग्रीन चिली मिन्ट लियूस मन यानि की पुदीना कुरियांडर लिप सब कुछ दाल कर अच्छे सिम्ला की रख देने चाहिए साइड में अब आपको इस में एड़ करने देजी वो सब्सक्राइट के हुए चिकैन को यहां पे आड़ करने दीजिए ऑगे तो एड़ कर दिया है इसे अच्छे से नीचे से मिक्स करिए हमने पहले जो बागार किया तो वो सब कुछ इसमें मिल जाना जाए तो नीचे से उपर तक अच्छे से मिक्स ताय हो गया तो अपकी बिर्यानी भी योगे अड़ बिर्यानी में 3 स्वाप्ला का लेते हरे हम लोग तो पहले स्टाय कर लेते हैं बाद में खाना लेता हैं और तो हमने यहां पर हरा चिकन डाल दिया और इसे थोड़ी देर ठकने देंगे अच्छा करे कर दो हम निठेगा निकाल के देख रहे हैं कि क्या हो रहा है तो फोड़ा और मिक्स करके इसमें कुछ और याड नहां होगा भीच में दो मिनित के बाद तो वह में है बिरियानी के लिए तो जाइफल जापत्री का मसाला दो मिला के अलग से पीस के रख लिया था वही बॉडर आप एड़ करेंगे इसमें तो देखिए एक वन टीस्पून काफी होता है जाइफल जापत्री का मसाला तो डाल दिया हो गया ग्रीवी है बिरियानी के लिए इस चिकेन को तब तब करें जब तक इसमें से आईल ना निकले देखिए जैसे पड़कर है मगर आईल नहीं निकला हुई तो इसे जब तक कुक करना होगा जब तक इसमें से आईल ना निकल जाए आईल ना दिख जाए आपको थोड़ा आईल निकलना स्टार्ट हुआ है तो ओठ थोड़ी देर पकाएंगे इसे पकाने के बाद देखिए आपको सप्लेट दिख रहें ना आईल थोड़ी देर पकाएंगे इसे पकाने के बाद थोड़ा थोड़ा असा निकल के और त्यादा आईल आना चाहिए इसका सारा पानी जाकर आपको आईल आजाएगा तो तो थोड़ी देर कुक करने देंगे पीच पीच में आपको मिलाना होगा नहीं तो दाग लग जाएगा तो आप पीच पीच में मिलाते रहे हैं आपके ताई को दाग लगने मत दीजिएगा वरना आपकी ब्रियानी काली हो जाएगी तो देखिए अच्छे से इस तरह पक निचे है यह नीबू है बिर्यानी के लिए और एक अलरस है बिर्यानी में मिलाने के लिए तो बिर्यानी के चाल के लिए हमने एक बड़ी से बगने में पानी ले लिया हालन के लिए और उसमें हम डाल रहे हैं दाल्चीनी एंड डालजनी के बाद हम दाल रहे हैं लॉंग क्लाउस यह टू इंग्रिडिन्स हम इसलिए डालते हैं ताकि चाल में थोड़ा सा फ्लेवर लग जाएं दो का तो आप चाहे तो इसमें विरियान की लीव्स भी डाल सकते हैं तो हमने बाद में अट कर लिया था तो हदन आ चुका है तो इस हदन के इसमें हम दालेंगे चावल पहले से बिगवे हुए चावल इस पानी में डाल देंगे सारे चावल डाल देने हो गया आपको डाल दिया तो चावल पकने तक कर वेट कीजिए तेल ला लिए थोड़ा सा उपर से तेल ला लिए ताकि आपके चावल लगे ना दाना तो अच्छे से पकर जाए तो चावल पके हमने सप्रेट इसमें ले लिया और यह है वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप जो हम बिर्यानी के लिए चावल ग्रेवी के साथ मिला के चावल और ताई को दोड़ों मिला के रख दें तो लेयर में पास्ट लेयर में हम ने क्या ड़ला निजर और कुरियंडर पिस तला और उसके उपर राइस कवर किया एनद इसमें डालेंगे थोड़ी से और है ओ cancellation यूंट में डालेंगे लेंगे तो इस पस्लियर में फोड़ी से सब्सक्राइब है तब देखे रहे हैं को समझ में आ जाएगा कर लिटेयन से पहले बचाए हुए प्यास है ना तले हुए प्यास और यह बैसरी एड़ करेंगे लियर लेर में इस तरह अधी बिर्यानी कलर फुल लग रहे है सारी हो जाएगी वाव यमी रहेगी यह कलर है और इंज रेड़ है दोनों को थोड़ा थोड़ा सा पानी से मिलाकर सब्ट्रेट इसमें रख लीजिए इस तरह एड़ करिए और आपको पुदीना लिए उस कुरियांडर लिए इस दोनों लिएड़्स महरी क्लियर में एड़ क ताकि आपको सारे फ्लेवर्स अच्छे से विर्यानी में आ जाए यह यह लिमन जूस है तो हो गया ना सारा लेरिंग तो अब उपर की गैनीशिंग के बारी है तो हमने कलर सारा डाल दिया टू कलर सेंड बची वे प्यास सारी डाल दी यह नेक्स्ट दालेंगे पुदीना लिव्स गरियांडर लिव्स एंड पहले बचाया थे ना तेल उस तेल का इस्तेमाल अब हम अब करेंगे विर्यानी के ओपर से हम तेल दालेंगे सारा गर नीशिंन होने के बाद तेल दालेंगे उसके बाद अच्छी सी आपको आड़ करना है ताकि आपकी बिरियानी बहुत टेस्टी होने तो हमने घर बनाया घी अड़ किया यहां पर होममेड घी है तो इससे अच्छी सी खुश वह आती है और अच्छा सा प्लेवर इसमें आ जाता है टेस्ट भी बहुत बेमिचाल होती है तो अब इसे दम कर देंगे तो क्या है हमारी बिर्यानी रिडी हो जाएगी तो चलिए इस बिर्यानी को दम कर देते हैं दम के लिए रख दिया मीडियम फ्लेम में रख के इसी दम करना होगा तो अब को अच्छे से बिर्यानी को बिलाना होगा नीचे से मिला करहीं आपको सिर्व करना होगा वन्हाब आपको प्लीज अच्छे से मिला लीजिए नीचे से मिला लीजिए ये रही है हमारी वेरी टेस्टी चिकेन पिरियानी रेसिपी तो आपके अच्छी लगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिये और बाजू को बेल बटन दबाना भूल मच जाएगा थैंक यू झाल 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 झाल